Narasimha Rao जी मेरे हमारे घर में आते थे, माँ का हाथ का बंगाली वेजिटेरियन फूड उनको बहुत पसंद था। और Narasimha Rao जी का जब बुरा वक्त आया, आ, इलेक्शन हारने के बाद, जब वो प्रधानमंत्री नहीं थे, कांग्रेस President भी नहीं थे, सीबीआई की केसेस वगैरह उनका ऊपर काफ़ी, और तब तो कांग्रेस या उनके आसपास के सारे लोग छोड़ के चले गए। लेकिन तब मुझे, और इस बात को मुझे तब पता चला कि मेरी मदर जाने की बाद, उनकी 2015 में मेरी मदर की देहांत हो गई, जब उनके पेपर्स मैं सॉर्ट आउट कर रही थी तो मुझे उनका वो कॉपी मिला कि जब Narasimha Rao जी को अरेस्ट किया गया और उसके बाद उनको बेल मिली, उस बेल की श्योरिटी माँ दी थी, मेरी माँ ने दी थी कि अगर नरसिम्हा जी मतलब नेक्स्ट कोर्ट में अपेयर ना करे या किसी भी तरह से भाग जाए तो उसके लिए गारंटी एक देना पड़ता है, तो वो श्योरिटी, वो गारंटी मेरी माँ ने दी थी। तो इतना घनिष्ठ संबंध था।
और उस टाइम पे दी थी जब सभी तो कांग्रेस वाले छोड़ दिए थे उनको, और गांधी फैमिली में इतना वो डिसअप्रूव करते थे कि कोई भी उनके साथ ना जाए, ये डायरेक्शंस भी थी।
बिल्कुल बिल्कुल ये डायरेक्शंस भी थी। मेरे फादर के पास भी ये डायरेक्शंस किसी के माध्यम से आया था, जिनके बारे में मैंने किताब में भी लिखा। और नहीं, सबसे बड़ी बात जो ये है, जो बात मेरी फादर की उनकी एंड तक, मतलब ध्यान जब तक हुई नहीं हुई तब तक चुपते रहा, कि जिस तरह से Narasimha Rao जी का देहांत के बाद उनकी बॉडी कांग्रेस हेडक्वार्टर्स एआईसीसी में घुसने नहीं दिया गया। ये एक कस्टम है, जो भी पार्टी की सीनियर लीडर्स हैं, अभी जैसे कुछ मैं कुछ साल पहले प्रियरंजन दास मुंशी जी के देहांत हो गए थे या शीला दीक्षित जी के देहांत हो गए थे, मतलब उनके बॉडीज एआईसीसी में लाया जाता है, ऑल india कांग्रेस कमेटी के दफ्तर।
और Narasimha Rao जी तो कांग्रेस President भी थे, Prime Minister.
कांग्रेस President थे, Prime Minister थे, लेकिन उनकी बॉडी एआईसीसी का दफ्तर में घुसने नहीं दिया गया। वो जो ट्रक एआईसीसी के दरवाजे के बाहर खड़े कर दिए और मेरे फादर खुद Sonia Gandhi जी से कहा कि इनको बॉडी आने के लिए गेट खोल दिया जाए, तो उन्होंने चुप कहा रहा, कुछ बोला नहीं। तो इस बात, ये ऐसे एक बात है, बाकी सारे बात छोड़ दीजिए, लेकिन ये ऐसी एक बात है, इसलिए इस बात पे मेरे फादर कभी Sonia Gandhi जी को शायद माफ नहीं कर पाए कि किस तरह से एक, जैसे आपने बोला, former president from, former prime minister from Congress और कांग्रेस President, उनकी गुजर जाने के बाद उनको बॉडी को अंदर क्यों नहीं लाया गया, इस बारे में मतलब बहुत ही नाराज थे।